जय श्री राम भक्तजनों। आज मेरी वीडियो उन सभी के लिए है जो कहते हैं कि हम भगवान का नाम लेना तो चाहते हैं पर भूल जाते हैं हम लेना। कई बार मेरे पास कमेंट भी आते हैं, जैसे मैंने अपनी कई वीडियो में बता रखा है कि मानसिक जो आप जाप करेंगे भगवान का, उसके आपको बहुत ज़्यादा फल मिलता है मानसिक जप का। तो आप दिन भर सारे काम करते करते भगवान का मानसिक जप करते रहें। अब जैसे मैं आपके लिए वीडियो बना रही हूँ, मैं वीडियो भी बना रही हूँ, तो भी मेरी कोशिश ये रहनी चाहिए कि मन से बोल तो मैं जुबान से रही हूँ, लेकिन मैं मन से भगवान के नाम का जाप करूँ। अगर स्टार्टिंग में आपसे नहीं होता तो कोई बात नहीं, किचन में आप खाना बना रहे हैं, आप कहीं गाड़ी चला रहे हैं, आप कहीं और जा रहे हैं, आप सफ़र में हैं, तो आप उस समय कोशिश करें कि आप किसी से बात कर रहे हैं, सुन रहे हैं, तो आप मन में आपके क्या है, मन में मन, मन से बोलना है, आपको जुबान से कुछ नहीं बोलना। एक बार आपको आदत पड़ गई तो मैं कहती हूँ आपको इतना आनंद आने लगेगा इस तरह से मानसिक जप करने से, इससे बड़ा इस दुनिया में कोई आनंद होगा नहीं। मैं आपको अपना अनुभव बता रही हूँ। शुरू में मेरे साथ भी ऐसे होता था, मैं भी भूल जाती थी, परंतु आपने एक बार ये रास्ता अपना लिया, प्रभु की तरफ आपने एक कदम बढ़ा दिया, तो कोई बात नहीं, शुरू में भूलोगे लेकिन उसके बाद आपको याद करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। आपका ये नियम खुद प्रभु बना देंगे, क्योंकि उसकी तरफ आपने एक कदम बढ़ाया है, वो दस कदम आपकी तरफ अवश्य ही बढ़ाएंगे। और फिर आप हर समय हर जगह सिर्फ और सिर्फ प्रभु को याद कर रहे होंगे। तो इससे सुहावना अवसर, सुहावना समय, सुहावना पल कुछ हो ही नहीं सकता। और फिर जब आप ऐसे भगवान को याद रखेंगे, श्री राम को याद रखेंगे, तो ये कैसे हो सकता है कि आपके काम ना बने? वो ममतामयी प्रभु श्री राम आपके हर काम बनाएँगे, आपकी हर इच्छा पूरी अपने आप ही कर देंगे, क्योंकि प्रभु से मांगने की कुछ जरूरत नहीं होती। आप प्रभु को समर्पित कर दे सब कुछ, उसके चरणों में अर्पण करते, उसकी शरण में चले जाओ। तो मैं कहती हूँ, मांगा जब तक जाता जब तक हमें ज्ञान नहीं होता कि उस परमपिता परमेश्वर से मांगने की जरूरत ही नहीं है। जब तक हमें ये ज्ञान नहीं है, जब तक ही हम कहते हैं, पूजा करते हैं लोग, तो क्या कहेंगे, हे भगवान मैं आपके हाथ जोड़ती हूँ, मुझे ये दे दो, मुझे वो दे दो, मैं प्रसाद चढ़ा दूँ, मैं वो कर दूँ, मैं वो कर दूँ। कुछ करने की जरूरत नहीं आपको। वो परम पिता परमेश्वर सब जानते हैं, सबकी सुनते हैं। जो निष्काम भाव से भगवान को भजते हैं ना, भगवान उनके ऋणी हो जाते हैं, ऋणी। ये शास्त्रों में लिखित है ये बात। तो आप निष्काम भाव से भगवान के नाम का जाप करना सो शुरू करें। आप शुरू में निष्काम भाव से नहीं कर सकते, आप किसी भी भाव से करें, क्योंकि भाव को भाव जैसे भी हो भगवान का नाम बस लेना शुरू करो, फल आपको अवश्य मिलेगा। किसी भी भक्त जन को, किसी भी मनुष्य को, किसी भी साधक को इस बात से डरने की जरूरत नहीं है, ना घबराने की जरूरत है। क्योंकि ऐसे कमेंट आते हैं, मैं इसलिए बता रही हूँ कि आप सब पूछते हैं कि हम नाम लेना भूल जाते हैं तो क्या भगवान नाराज होंगे, तो क्या हम भगवान का नाम जप करते हैं, हमारे मन में बड़े गंदे गंदे विचार आते हैं। ये सबसे मेन प्रश्न है, मुझे ध्यान आ गया। ऐसे कमेंट कई बार आते हैं। कोई बात नहीं, स्टार्टिंग में आपके मन में गंदे विचार आते हैं, आने दो। अरे भगवान के नाम में पाप नाश की स्वाभाविक शक्ति है। धीरे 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 आपका अंतःकरण इतना शुद्ध कर देंगे भगवान कि बुरे विचार आ ही नहीं सकते चाहकर भी। क्योंकि जब सारे पापों का नाश हो जाएंगे, ये हमारा मन है ना, ये उधर उधर भागता है, भागने दो। मैंने ऐसी भी चैनल पर वीडियो बना रखी है, मन जहां जाता जाने दो। हर जगह सोचो मेरा मन जहां गया वहीं भगवान है। तो आप का अंतर मन हर तरह से शुद्ध हो जाएगा।
आप एक बार इस रास्ते पे चल के देखो, इससे सरल सुगम कोई तरीका है नहीं भगवान प्राप्ति का, दुखों को दूर करने का, क्योंकि इस नाम में ऐसी शक्ति है कि सारे पापों को एक पल में भस्म कर देती है। जिस तरह से अग्नि सूखी लकड़ियों को एक पल में ही भस्म कर देती है। अगर आप एक बार भी सच्ची श्रद्धा से भगवान का नाम ले लेंगे ना, एक क्षण भी उससे जुड़ गए आप, तो आपके करोड़ों जन्मों के संचित पाप नष्ट हो जाते हैं। ये मैं प्रैक्टिकल अनुभव के साथ आपको बता रही हूँ। अब जो इस बात पे विश्वास करेगा उसको सब कुछ मिलेगा। मेरा वीडियो बनाने का सिर्फ और सिर्फ मकसद यही है कि मैं ज़्यादा से ज़्यादा मनुष्यों को परमपिता परमेश्वर से जोड़ूं, और ये पुण्य हमारे भारत देश में ही है, हमारी भारत धरती पर ही इतने सभी चौबीसों भगवान के अवतार हमारे भारत देश में ही अवतरित हुए हैं। क्योंकि जो हमारी भारत माता है ना, तो पुत्रों का जन्म भारत माता यानी माता की ही कोख से होता है। ये हमारे देश को ही ये सौभाग्य मिला है, हमारी भारत माता को ही ये सौभाग्य मिला है कि जिस धरती माता की कोख से चौबीस भगवानों के जन्म अवतरित हुए हैं। तो आप बिल्कुल घबराएं नहीं, आपको जब आए जितना आपसे ले सके, आप एक बार इस रास्ते पे चलेंगे ना तो फिर ज़्यादा तो अपने आप ही लेने लग जाएंगे। और कई भक्तों को तो वैसे ही इतना ज्ञान है कि वो समझते हैं इस बात को कि एक बार इस रास्ते पे चले तो अपने आप ज्ञान भी प्राप्त होने लग जाता है। जब अंतःकरण शुद्ध हो जाएगा तो ज्ञान की प्राप्ति स्वतः ही हो जाएगी। अथा ज्ञान का भंडार आपके अंदर प्रभु श्री राम भर देंगे। तो आप ऐसा करें, भगवान के नाम का जाप करें, कितनी भी देर कितनी भी समय, तो अपने आप ही आपके आगे के रास्ते खुलते चले जाएंगे। आज के लिए इतना ही। जय श्री राम।